ये देखिए केवल पेड़ ही पेड़ दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे, और जितना बढ़िया उतना ही पेड़ मिलेगा। और उसके बीच में वो देखिए, उसके बीच में एक मंदिर है।
ये देखिए दोस्तों, इनकी शाखाएं कितनी मोटी मोटी है। ये देखिए, इसको नज़दीक से हम आप लोगों को दिखा रहे हैं। देखिए, और ये कई किलोमीटर दूरियों तक फैले हुए हैं। हेलो दोस्तों, तो आप सब कैसे हैं? मुझे उम्मीद है कि आप सब ठीक ही होंगे। तो आज हम चलते हैं किसी ऐसे स्थान पर जहां आप लोग को बहुत ही अच्छा लगेगा। वहां की नज़ारा आप लोगों को दिखाएंगे और आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि वह नज़ारा आप लोगों को कैसा लग रहा है। और मैं पूरा ट्राई करूंगा कि आपको अच्छे से अच्छे ब्लॉग वीडियोज़ डेली बनाकर देता रहूं, और प्लीज़ आप लोग भी सपोर्ट कीजिएगा। तो चलते हैं उस स्थान पर जहां आप लोगों को हम दिखाने वाले हैं उस स्थान के बारे में। उस स्थान को देखकर आप लोगों को बहुत ही अच्छा लगेगा। तो चलिए चलते हैं।
फोन है विनय सिंह। हेलो प्रणाम सर जी। सर जी कह रहे हैं कि वहाँ से एक मैसेज आया है, उसमें बोल रहा है कि अपना सारा।
तो दोस्तों, अभी हम अपने गांव से कुछ ही दूरी पर, यानी हमारे घर से कुछ ही दूरी पर एक बड़े विशाल पेड़ है, जिस पेड़ के बारे में आप लोगों को बताने आए हैं और इस पेड़ की खासियत के बारे में बताने आए हैं और इसके रहस्यमय जानकारी के लिए आप लोगों को बताने के लिए आया हुआ हूँ। और जिस स्थान पर हम मौजूद हैं, यहाँ पर एक बहुत ही बड़ा बरगद का पेड़ है और इस बरगद के पेड़ में ब्रह्म बाबा स्थापित किए हुए हैं। और कहा जाता है कि जो भी अपने सच्चे मन से इस ब्रह्म बाबा को पूजते हैं तो ये ब्रह्म बाबा उनकी मनोकामना अवश्य पूरी करते हैं। और दोस्तों, कहा जाता है कि ये ब्रह्म बाबा का पेड़ कई वर्ष सालों से यहाँ पर है। और आप लोगों को बता दें कि ये पहले बहुत ही घना जंगल हुआ करता था और इधर लोग आने से बहुत ही डरते थे। ये आप लोगों को दिखा दें कि ये देखिए, इन ब्रह्म बाबा की शाखाएं कितने मोटी मोटी है। ये देखिए दोस्तों, इनकी शाखाएं कितनी मोटी मोटी है, ये देखिए। और ये कई किलोमीटर में फैले हुए हैं। कहा जाता है कि लगभग एक बीघा डेढ़ बीघा में इन्होंने अपना स्थान ग्रहण किए हैं। और ये देखिए मेरा दोस्त है, हाय बोलो। और ये देखिए वो रोड है जिस रोड से आदमी गुजरता है। देखिए, ये देखिए इसकी शाखाएं देखिए कितनी मोट मोट है। इसको नज़दीक से हम आप लोगों को दिखा रहे हैं, देखिए। और ये कई किलोमीटर दूरियों तक फैले हुए हैं और इनके बीच में वह मंदिर स्थापित किया हुआ है ब्रह्म बाबा का, और वहाँ पर पूजा किया जाता है, जहाँ पर आज मैं भी पूजा करने के लिए आया हूँ। ये देखिए, लेकिन दोस्तों एक भारी बहुत ही बड़ी तूफान आने की वजह से ये देखिए ये पेड़ गिर गया। ये देखिए बहुत ही बड़ी भारी तूफान आने की वजह से यह पेड़ गिर गया है। लेकिन आज भी इनकी पूजा किया जाता है। इनमें इतनी शक्ति है कि जो भी जिस मन से आता है, जिस मनसा को लेकर आता है, अगर सच्चे दिल से इनको पूजा करे तो ये उनकी मनोकामना जरूर पूरी करते हैं। तो दोस्तों यह वीडियो कैसा लगा, यह विशाल पेड़ के बारे में आप लोग क्या कहना चाहते हैं और इस ब्रह्म बाबा के बारे में आप लोग क्या कहना चाहते हैं, इसका राय आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और ज़्यादा से ज़्यादा मुझे सपोर्ट कीजिएगा। और मैं ब्रह्म बाबा से यही विनती लेकर आया था कि यह मेरा वीडियो जल्दी से जल्दी वायरल हो जाए, ताकि मैं और अच्छे से अच्छे वीडियोज़ आप लोगों के बीच लाता रहूँगा। और आप लोग एक बार कमेंट में ज़रूर लिखिएगा ब्रह्म बाबा की जय। और आज की ये वीडियो यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोज़ में, तब तक के लिए गुड बाय।